है लो फ्रेंट mechanism कैशे हो आपसब मेरे गार्ड़ेन में आप सभी का स्वागत है यह छे खुबषूरत स вариант आप लोग मेरे समने देख रहे तो धेहं थफ़ावर और धेहं थज। अच्छा फ्लावर को सभी पहचानते बहुत स stiff फ्लावर होता है इसमें बहुत सारा कालर आप लोगों को दिखने को मिलेगा जैसे ये ऑट पास देखर यह आप लोग डैट कलर में हैं ये जो है met water सा परपल और ये जो है यह का ऐ knockediness का है जिसे करणिशन कहा जाता है जैसे बिखी मेरे पास एक करन isn't ऐसमें डाबल पेटल है और देंत हसं होता है इसमें सिंगब पैटल होरती है तो डेनत हसको किस तरह से गर्मियों में सेफ कर सकते हम लोग आगले साल के लिए और गर्मियों में भी बहुत सारह ऑन ले सकते इस से तो उस तो गर्मियों में अगर इसे सेफ करके बहुत तरह फ्लावार चाहते हैं तो इसे जो है सुबे का एक दो घंटे का धूर इसको दिखा दीजिए और शेडी जगा में रख दीजिए तभी ए प्लांट जो है आपके पास रह जाएगा और बहुत तरह फ्लावारिंग करेगा और पानी थोड़ा देखके दे बिल्कुल प्लांटा सुकनी नहीं चाहिए मिठी में थोरी नमी रहनी चाहिए देखिए मिठी में नमी है इस तरह के मिठी होनी चाहिए मिठी में नमी रहनी चाहिए तो प्लांट अच्छी तरह से रहेगा पानी देखके दे और थोड़ा सा श सेट प्रोवाइट करने की कोई सुविदा नहीं है वो लोग इसका जो है सीड सेप करके रख सकते जैसे मैंने तो सारे काट दिया काली काट दिया सारा जो सीड बन रहा था क्योंकि फ्लावार चाहिए मुझे सीड नहीं चाहिए तो यह दिखी मैंने इस तरह से काट यहां से क आपलोगों से जब सोप जाएगा सो पी कि ये से इस तरह में हो जाएगा लै झाल्स तरह को सीड होते हैं वो सीड को आप लोग सेफ करके रखिए और कोई धूप में खुरा सा सुखा लीजिए सुखा के कोई एर टाइट कांटेनर में रख दीजिए तो आगले साल इससे बहुत सारा प्लांट आप लोग त्यार कर सकते हो ताकि कोई प्लांट खरिदना नहीं पड़े और जिनके पास जैसे जगे है शेट प्रोवाइट करने की वो तो सेफ करके राखी सकते हो तो इस तरह से करने से आप लोगों को प्लांट जो है रह जाएगा तो फ्रेंज आज के लिए इतना ही मेरे वीडियो आप लोगों को कैसा लगा अच्छा लगे तो लाइक शेयर औ तब तक के लिए हैपी गार्डेनिंग